शिमला जिला में आज फिर एक बस हादसे का शिकार हो गई है। ठियोग के छैला के पास एचआरटीसी की बस सड़क धंसने की वजह से पलट गई। जानकारी के अनुसार तहसील कोटखाई के देवगढ़ पंचायत के बाग कुफर में हिमाचल पथ परिवहन निगम की बस सड़क धंसने की वजह से पलट गई। हादसे में बस में सवार 14 यात्री घायल हो गए। हादसा गुरुवार सुबह का बताया जा रहा है। हादसे की सूचना के बाद सभी घायलों को अस्पताल में पहुंचाया गया। अभी तक किसी भी प्रकार के जानी नुकसान की खबर नहीं है। बस जराई से शिमला की ओर जा रही थी। बस नंबर एचपी शून्य तीन बी छह शून्य पाँच तीन के दुर्घटनाग्रस्त होने की सूचना मिलते ही स्थानीय लोगों ने बचाव एवं राहत कार्य शुरू किया। पुलिस की टीम भी घटनास्थल पर पहुंची और जांच में जुट गई। पुलिस ने अस्पताल में घायलों के बयान भी दर्ज किए हैं।